हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका। आज मैं आपके साथ करेले की एक बहुत ही बढ़िया रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। जो लोग करेले खाना पसंद नहीं करते उन्हें भी ये रेसिपी काफ़ी पसंद आने वाली है। तो चलिए सबसे पहले हम ले लेंगे करेले और इसका छिलका निकालेंगे। इसका बहुत ज़्यादा छिलका नहीं निकालना है, थोड़ा थोड़ा सा ही छिलका हमें इसका निकालना है। इस तरह से हम सारे करेलों का छिलका निकाल लेंगे और छिलका निकालने के बाद हम सारे करेलों को धुल लेंगे। धुलने के बाद हम इसे पीसेस में कट करेंगे।
करेला काटते हुए ध्यान रखना है कि एकदम पतले पतले पीसेस में ही करेले को कट करना है, क्योंकि हम यहाँ पर कुरकुरे करेले बनाने वाले हैं। अगर हम मोटे मोटे करेले के पीसेस काटेंगे तो तलते टाइम वो कुरकुरे नहीं होते हैं, इसलिए एकदम पतले पतले पीसेस ही कट करेंगे। और एकदम पतले पतले पीसेस कट करने के बाद सारे करेलों में हम नमक ऐड करेंगे। यहाँ पर देखिए मैंने एकदम पतले पतले पीसेस में करेले को कट किया है और इससे ये बढ़िया से कुरकुरे हो जाते हैं। और इस रेसिपी को आप काफ़ी टाइम के लिए बनाकर भी रख सकते हैं और इसे साइड सब्जी के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। नमक डालना यहाँ पर बहुत ज़रूरी है, इससे करेले का कड़वापन कम हो जाता है। पंद्रह से बीस मिनट के लिए हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे और जिससे करेले का पानी निकल आएगा और करेले का कड़वापन कम हो जाएगा। पंद्रह से बीस मिनट के बाद हम इसे पानी से अच्छे से धुल लेंगे।
आप चाहें तो रात में भी करेले कट करके नमक मिलाकर रख सकते हैं। इससे सुबह आपको करेले की सब्ज़ी बनाने में आसानी होगी और आपके समय की भी बचत होगी। यहाँ पर देखिए पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं। अब इसमें हम पानी डालेंगे और सारे करेलों को अच्छे से धुल लेंगे। इससे नमक का पानी भी निकल जाएगा और करेले की कड़वाहट भी निकल जाएगी। इस तरह से हाथ से निचोड़ कर हम करेले के पीसेस को अलग कर लेंगे या फिर आप कपड़े की मदद से ही सारा पानी निकाल दीजिए। इस तरह से हमें एकदम सूखे करेले चाहिए। अब गैस पर तेल गर्म होने के लिए रखेंगे। अच्छी खासी क्वांटिटी में ही तेल ऐड करेंगे क्योंकि हमें सारे करेलों को इसमें तलना है एकदम क्रिस्पी होने तक। तो देखिए फ्लेम को रखेंगे हाई और जैसे ही तेल गर्म हो जाता है हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसमें थोड़ी सी क्वांटिटी में करेले ऐड करेंगे। यहाँ पर बहुत ज़्यादा करेले इसमें नहीं डालेंगे, नहीं तो करेले क्रिस्पी नहीं होंगे, इसलिए थोड़ी मात्रा में ही एक से दो बार ही हम सारे करेलों को तल लेंगे या फिर अगर क्वांटिटी ज़्यादा है तो आप दो से तीन बार भी तल सकते हैं। इस तरह से एकदम ब्राउन होने तक हम करेलों को तलेंगे और फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे। और देखिए इस तरह से आप कलर देख सकते हैं, इस तरह से तलने से करेले एकदम कुरकुरे बनते हैं और सारे करेलों को निकाल लेंगे। करेले की क्वांटिटी ज़्यादा होने पर आप दो तीन बार में तल सकते हैं और अगर आपके पास समय नहीं है तो अच्छा खासा तेल डालकर आप एक बार में ही सारे करेलों को तल सकते हैं। तो देखिए इस तरह से हमें करेलों को निकाल लेना है।
और इसके बाद हम करेलों में तड़का लगाएँगे। तो तड़का लगाने में बहुत ज़्यादा सामान की ज़रूरत नहीं पड़ती है। यहाँ पर बस थोड़ा सा तेल डालना है और लेना है हमें छः से सात कली लहसुन और उसको छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेना है। और इस किसी भी चीज़ की आपको ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हम इसमें लहसुन से ही तड़का लगाएंगे और ये सिर्फ लहसुन के तड़के में ही बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो देखिए यहाँ पर तेल गर्म हो चुका है। फ्लेम को मैंने लो रखा है क्योंकि हम जब इसमें लहसुन डालेंगे तो पकाएंगे और एकदम लहसुन भी कुरकुरा होना चाहिए, इसलिए फ्लेम को लो ही रखेंगे और लो फ्लेम पर ही हम लहसुन को पकाएंगे। अगर फ्लेम ज़्यादा होगी तो लहसुन कुरकुरे नहीं होंगे और एकदम से ब्राउन हो जाएंगे। तो लो फ्लेम पर ही हमें सारे लहसुन को पकाना है और जैसे ही लहसुन ब्राउन हो जाता है हम इसमें करेले ऐड कर देंगे। लो फ्लेम पर लहसुन पकाने से एकदम कुरकुरा लहसुन हो जाता है। इस रेसिपी को आप काफ़ी टाइम के लिए बनाकर रख सकते हैं, पाँच से छः दिन के लिए आप इसे आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि करेलों में नमी बिल्कुल नहीं होती, तो ये काफ़ी दिन तक ख़राब भी नहीं होते हैं। और इस तरह से देखिए यहाँ पर लहसुन ब्राउन हो चुका है। अब हम डाल देंगे इसमें करेले और इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले। फ्लेम को लो ही रखें क्योंकि करेले ऑलरेडी अच्छे से तले हुए हैं। और इसके साथ हम इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे क्योंकि हमने करेलों में पहले नमक डाला था और उसके बाद इसको धुल लिया था, लेकिन फिर भी थोड़ा सा नमक करेलों में एब्जॉर्ब हो जाता है, थोड़ा सा करेलों का टेस्ट नमकीन हो जाता है, इसलिए हम नमक डालते हुए यहाँ पर ध्यान रखेंगे कि हमें थोड़ी कम क्वांटिटी में नमक ऐड करना है। इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और साथ ही में डालेंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च की मात्रा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं। अगर तीखा खाना पसंद करते हैं तो ज़्यादा मात्रा में लाल मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं और अगर कम तीखा खाना पसंद करते हैं थोड़ी कम मात्रा में लाल मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर हमें गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देना है क्योंकि हमने यहाँ पर सूखे मसाले डाले थे, नमी बिल्कुल नहीं है, इसलिए हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ करने के बाद इसको थोड़ी देर चलाते रहेंगे और एक मिनट के बाद हम गैस पर से इसको निकाल देंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। और बढ़िया से क्रिस्पी करारे कुरकुरे करेले तैयार हैं सर्व करने के लिए। आप इसे साइड सब्जी के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी भी ग्रेवी वाले की सब्जी के साथ या फिर दाल के साथ। ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। देखिए कितनी बढ़िया से क्रिस्पी हैं और इसके साथ ही ऐसी ही रेसिपी के लिए मेरे चैनल पर मेरे साथ बने रहें। Thank you for watching me.